सावने शहर में से इत प्रतम वर्कन नाय दंडाती कारी नाले तथा दिवानी नादीश कनिश्ट सर ऐसे कुल तीन नाले सी थे जहां नाय पानी ही तु रोजाना स्रेकडों की संख्या में लोगों का आवागमन बना रहता है इतने महत्वपुन नाले परिसर के ड्रकरकाव का जुम्मा इसी नालीन इमारस से सक्टे सार्वजनिक बांधकाम विभाग के तरफ है लेकिन सर्वचनिक बानकाम विभाग के नजर अंताज वल्लचर कार्य प्रनाली से नाले परिसर में गाजर खास, कटीली पेड तथा भारी जल चमा, आम जनता के साथ साथ परिसर में रोजाना आनिवाली नया दिश, अधिवक्ता तथा नागरिकों के लिए परिशानियों का सबब बन जानलिवा साबित हो रहा है, ग्यात हो कि नाले परिसर में आगान्तुकों के लिए बैटने तथा उनके वाहनों की पाकी हितों, भव्य पतांगन उपलत करा गया है, पर अंतुस्तानिक सर्वचनिक बानकाम विभाग की दुर्लक्ष से उक्त पतांगन खुद समस अक्रस्त है, जिसके समय रते उचेश सफाई तथा वहाँ जमा होने पाने बारिश के जल की निकासी व उपर के उपर का साफ सफाई होना आवशिक हो क्या है, जल जमाँ व घास की कारण रोजाना अनिक वाहन सालक तथा नाकरी को को गिरते पड़ती देखा जा सकता है, तो सार्वजनिक बांग का विभाग का ऐसा ही रवया जाली रहा, तो इस परिसर में कोई पड़ी और प्रियक घटना को ना करनी जा सकता, ऐसे परिसर में सीथ नादिश निवास के भारी परिसर तुदूर मुख्य द्वार पर बड़ी बड़ी कटीले पेड उककर आये हैं, व पत्रकारों ने आप लोगों ने भी जो मोटो एक्शन लिया है इस बात का, इसकी सभी न्यूज जू प्रकाशिक हुई है, विवित पेपरों में हुई है, इसके बावजित भी जो पीड़ी डिपर्मेंट है, वो सोया हुआ है, वास्तर की जाबदरी जो है पीड़ी डिप इसके बारे में और लेता नहीं, अब तक ये अक्षारों को वकिलों को नहीं लोगों को तक्रिक हुई है, यहां बांका मिबग के भी कर्मचरी आते है, यहां बांका मिबग के इंजीनियर आके गए, देखके गए, बारिश की वद्धें से, बैसे अन्योज के लिए सामझे से किशार ठुड़े लेकी रिपोर्ट